दोस्तों, खास karwa chauth पर गलती से भी ऐसा मेकअप कभी मत करना और ना ही माथे पर ऐसा सिंदूर लगाना। सिंदूर लगाते समय और मेकअप करते समय इस बात का ध्यान जरूर रखें, नहीं तो आपका जीवन शुरू होने से पहले ही बर्बाद हो सकता है। पति पत्नी में जिंदगी भर झगड़े हो सकते हैं। दोस्तों, karwa chauth का त्योहार महिलाएं बड़े ही धूमधाम से मनाती हैं और लगभग साल के आते आते महिलाएं पहले से ही karwa chauth की तैयारियां करना शुरू कर देती हैं। ये त्योहार न केवल भारत में मनाया जाता है बल्कि विदेशों में रहने वाली महिला भी अपने पति की लंबी आयु के लिए इस व्रत को मनाती हैं। बॉलीवुड सेलिब्रिटीज karwa chauth त्योहार को बड़ी ही धूमधाम के साथ मनाती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं, खास karwa chauth पर माथे का सिंदूर और चेहरे के मेकअप से लेकर कपड़ों तक का विशेष महत्व है। ऐसे में आज हम आपको बताएंगे कि माथे पर सिंदूर कैसे लगाना चाहिए और मेकअप लगाते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। ये सब बातें आज हम आपको बताने वाले हैं, तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, मांग का सिंदूर शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना जाता है कि मांग का सिंदूर किसी भी महिला को कभी नहीं छुपाना चाहिए। यानी कुछ महिलाएं मांग में सिंदूर छोटा सा लगा लेती हैं, जो कि अशुभ माना जाता है। कम से कम खास karwa chauth पर जितना ज्यादा हो सके मांग में सिंदूर इतना लंबा लगाएं कि आपकी खूबसूरती में चार चांद लग जाएं, और ऐसा करना बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना गया है। ऐसे में माता रानी भी आपकी खूबसूरती देख प्रसन्न होती है और देती है वरदान। आपको बता दें, सिर के बीचों बीच मांग में ही सिंदूर लगाना चाहिए, ना कि आगे माथे पर। कम से कम karwa chauth पर तो ऐसा ना करें। दोस्तों, अब बात करते हैं खास karwa chauth पर मेकअप कैसे करें और कैसे ना करें, तो चलिए ये भी जान लेते हैं। दोस्तों, karwa chauth पर महिलाएं खास तौर पर नई दुल्हन की तरह तैयार होती हैं। शादी के बाद पहला karwa chauth हो या फिर दसवां, इस दिन सजने संवरने का दिन माना जाता है। इस दिन महिलाओं का सौंदर्य कई गुना बढ़ जाता है और खूबसूरती अपना जलवा बिखेरती है। लेकिन क्या आप जानते हैं, चेहरे पर मेकअप करते समय ये गलती आप कभी मत करना। इस व्रत में एक महिला को ये ज्ञान होना चाहिए कि पराई स्त्री का मेकअप कभी इस्तेमाल मत करना। मेकअप आपका खुद का ही होना चाहिए ताकि पूजा पाठ सफल हो सके।
दोस्तों, वहीं ब्यूटिशियन के अनुसार चेहरे पर मेकअप कुछ इस तरह लगाना चाहिए कि ताकि आपका चेहरा खराब ना हो। दोस्तों, इस व्रत में सभी महिला सजती संवरती हैं, लेकिन इस कार्य में सावधानी बरतनी चाहिए, अन्यथा खुशी के अवसर पर परेशानी खड़ी हो सकती है। ऐसे में जिन लोगों का पहला karwa chauth है तो बहुत ही ज्यादा हैवी मेकअप ना करें, इससे आपको परेशानी हो सकती है। वहीं महिलाओं को ब्लैक डाई युक्त मेहंदी का प्रयोग भी कतई नहीं करना चाहिए। इससे न केवल एलर्जी हो सकती है बल्कि तबीयत भी आपकी बिगड़ सकती है। दोस्तों, मौसम बदल रहा है, इसीलिए लाइट मेकअप यूज करना चाहिए। ड्राई स्किन होने पर मॉइस्चराइजर लगाकर मेकअप करना चाहिए। ऑयली स्किन होने पर वाटर प्रूफ मेकअप करना चाहिए। वाइट ब्यूटी क्रीम से बचना चाहिए क्योंकि ये स्किन को पतला करती है। इस प्रकार से सावधानी बरतकर आप व्रत को सफल बना सकते हैं। तो दोस्तों, धन्यवाद।